हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है नॉलेज ऑल अबाउट के इस वीडियो में। मैं हूं श्रवण पटवा। दोस्तों, मैं इस वीडियो में SSC का Login Id And Password भूलने पर रिकवर कैसे करना है और नया पासवर्ड कैसे बनाना है, पूरी जानकारी Mobile और Computer से आप कर सकते हैं। SSC का जो Login Problem है वो आपको सारा समस्या का समाधान आपको इस वीडियो में मिलेगा। साथ ही दोस्तों, यदि आप SSC का Login Id और Password भूल गए हैं और SSC के अंतर्गत किसी भर्ती के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका दूसरा रजिस्ट्रेशन नहीं होगा, क्योंकि आपने पहले ही रजिस्ट्रेशन करा लिए हैं जिसमें आधार नंबर फिल हो चुका है। यदि आप पुनः रजिस्ट्रेशन करने का कोशिश करेंगे तो आपको एक डुप्लीकेट डाटा शो ऐसा करके एक पोर्टल पे एरर शो करेगा। इस स्थिति में आप अपना Login Id और Password कैसे रिकवर करेंगे, यह मैं आगे वीडियो में बताने वाला हूं। सबसे पहले आप जो SSC का रजिस्ट्रेशन करने के समय जो आप ईमेल आईडी उपयोग किए थे उसको आप अपने Mobile या Computer में लॉगिन कर लीजिए, क्योंकि उसमें एक फॉरगेट पासवर्ड करते के समय करने के समय एक ओटीपी जाता है जो उसमें फिलअप करना होता है। इसलिए आप अपना ईमेल आईडी को लॉगिन कर लीजिए और आगे मैं बता रहा हूं कि किस प्रकार आपको करना है। आपको अपने Mobile और Computer के ब्राउज़र को ओपन करने के बाद गूगल के सर्च बॉक्स में SSC टाइप करना है। SSC टाइप करने के बाद जो आपको टॉप में ही देखेंगे S S C dot N I C dot in लिखा हुआ होम स्टाफ सिलेक्शन कमीशन दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। मैं आपको इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप डायरेक्ट लिंक के माध्यम से SSC के साइट पे पहुंच जाएंगे। क्लिक करने के बाद आप जो है SSC के ऑफिशियल साइट के होम पेज पे आ जाएंगे, जहां से आप देख सकते हैं कि यहां पे लॉगिन का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है राइट हैंड साइड में। यहाँ पे यूज़र नेम, रजिस्ट्रेशन नंबर आपको एंटर करना है और आपका जो पासवर्ड याद है तो पासवर्ड एंटर कीजिए। उसके बाद कैप्चर कोड यहाँ पे दिया है उसको एंटर करना है। उसके बाद लॉगिन बटन पे क्लिक करके लॉगिन हो जाना है। जो अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड भूल चुके हैं वे यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे। पासवर्ड फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करने के बाद जो है आपका परमानेंट स्टेट, आप जिस स्टेट से हैं वो आपको एंटर करना है। साथ ही यहाँ पे ईमेल आईडी या Mobile नंबर यहाँ पे फिल करना है। मैं आपको यहाँ ईमेल आईडी एंटर करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे आप ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दोनों को डालें। हो सकता है कभी जभी ना ईमेल आईडी पे ओटीपी नहीं जा पाता है या मोबाइल नंबर पे एक पे जाता है तो एक पे नहीं जाता है, उस कंडीशन पे आप दोनों यहाँ पे एंटर कर लें। वैसे ईमेल आईडी पे प्रॉपर ओटीपी या मेल प्राप्त हो जाते हैं, मोबाइल पे कभी-कभी नहीं जाता है। तो मैं यहाँ ईमेल आईडी के द्वारा ही आपको बताने वाला हूँ। ईमेल आईडी को एंटर करने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। मैं आपको ईमेल आईडी का ओटीपी दिखा रहा हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं कि your email OTP is इतना। इसी प्रकार आपको मोबाइल पे भी एक मोबाइल ओटीपी करके दिया होगा। तो यहाँ पे आपको इस प्रकार ईमेल आईडी का जो ओटीपी है, ईमेल आईडी के ओटीपी पे ही आपको भरना होता है। ईमेल का ओटीपी को ईमेल के ओटीपी पे भरिएगा और मोबाइल का जो ओटीपी आएगा उसको मोबाइल वाले ओटीपी पे भरना है। साथ ही यहाँ पे कैप्चर कोड को एंटर कर एंटर करना है। एंटर करने के बाद आपको सबमिट बटन पे क्लिक करना है। सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद आपको जो है रजिस्ट्रेशन नंबर आपका और रजिस्टर्ड ईमेल आईडी यहाँ पे शो करेगा और यहाँ पे न्यू पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड का एक फील्ड दिया हुआ है, उसमें आप अपना न्यू पासवर्ड एट कैरेक्टर का मिनिमम होना चाहिए और मैक्सिमम में जितना बनता है उतना अधिक डाल सकते हैं, लेकिन ज़्यादा बड़ा पासवर्ड नहीं बनाएगा क्योंकि ज़्यादा बड़ा पासवर्ड होने से ना याद नहीं रहता है, बार बार फॉरगेट का समस्या आता है। तो यहाँ पे मैं पासवर्ड बना ले रहा हूँ, उसके बाद आपको बता रहा हूँ। पासवर्ड बनाने के लिए कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर और स्पेशल कैरेक्टर का उपयोग कर सकते हैं। इस प्रकार मैं पासवर्ड बना लिया हूँ। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक कर रहा हूँ। उसके बाद इस तरह से देख सकते हैं कि your password has been change successfully, please log in to continue. उसके बाद क्लोज बटन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद एसएससी के होम पेज पे चले जाएंगे, जिसमें आपको लॉगिन, रजिस्टर, लॉगिन और पासवर्ड और यहाँ पे कैप्चर कोड दिया हुआ है। नेटवर्क एरर डिस्टर्ब है उसकी वजह से कैप्चर नहीं दिख पा रहा है, उसको यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद लॉगिन बटन पे जब क्लिक करेंगे तो आप लॉगिन हो जाएंगे। इस प्रकार इस वीडियो में आपको इतना ही। आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा। जो लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं वे मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा। साथ ही एसएससी का रजिस्ट्रेशन कैसे करना है और एसएससी के विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए अप्लाई कैसे करना है, इसके लिए वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा। यह सभी वीडियो मेरे चैनल पर उपलब्ध है। तो इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं एक अलग वीडियो में अलग टॉपिक के साथ। Thanks for watching. धन्यवाद।